Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? गाइस आज मैं लेकर आई हूँ ढाई मीटर कपड़े में umbrella cut kurti kaise बनाएं। इसकी लंबाई है 42 इंच और ये मैंने थ्री फोर्थ साइज़ की sleeves बनाई है इसमें। तो गाइस देखिए, मैं आपके साथ cutting की वीडियो शेयर करती हूँ। अगली वीडियो में हम स्टिचिंग बताएंगे। तो इस प्रकार से हम कपड़े को ओपन कर लेंगे और इस कपड़े की ये देखिए इस प्रकार से इधर से ओपन है और इसकी चौड़ाई बताती हूँ मैं। इसकी चौड़ाई है 40 इंच और हमें ये 15 इंच की इसकी top part चाहिए क्योंकि हमें 14 इंच तैयार चाहिए, तो एक इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। और जहाँ पर हमने मार्किंग की है 15 इंच पे, वहाँ से इसको इस प्रकार से फोल्ड कर लेंगे और बंद वाली साइड साढ़े सात इंच पे मार्किंग करेंगे। ये बंद वाली साइड है, आर्म होल्स के लिए मार्किंग करेंगे यहाँ पर। और साढ़े सात इंच मैंने तीरा लिया है और साढ़े सात इंच आर्म होल्स लिया है। उसके बाद जितनी हमारी कमर है उसमें प्लस दो इंच मार्जिन के लिए ले लेंगे। ये मैंने साढ़े ग्यारह इंच पे मार, मार्किंग की है। लाइन को ड्रॉ कर लेंगे और जो हमारी कमर का नाप है उसका फोर्थ पार्ट प्लस दो इंच मार्जिन के लिए लाइन इस प्रकार से मिला देंगे। और ये मैंने डेढ़ इंच ले लिया है कॉर्नर में गोलाई के लिए। और आगे के आर्म होल्स को ड्रॉ करेंगे इस प्रकार से आधा इंच अंदर की साइड लेते हुए। गले की मार्किंग करेंगे। गले की चौड़ाई मैंने ली है चार इंच, ये मैं बोट नेक बना रही हूँ। और आगे का गला मैंने लिया पाँच इंच और पीछे का गला मैंने लिया है चार इंच। लाइन ड्रॉ कर देंगे और पहले बैक पार्ट की cutting कर देंगे और बैक पार्ट के आर्म होल्स में भी बैक पार्ट की cutting करेंगे। अब बैक पार्ट को अलग कर लेंगे और आगे वाले पार्ट में हमें गले की cutting करनी है और आर्म होल्स की cutting करनी है। अब देखिए जो साइड में कपड़ा बच गया था उसी से हमें sleeves बनानी है। अगर आप इस साइड बनाओगे तो आपकी ये तेरह इंच की sleeves बनेगी, बट ये इस साइड हमारी पंद्रह इंच की sleeves बन जाएगी। सिर्फ जॉइंट आएगा ऊपर, तो उसमें हम पाइपिंग निकाल के डिजाइन डाल देंगे। ये पंद्रह इंच की sleeves बन रही है तो मैं इसी साइड से इनकी cutting कर रही हूँ। तीन इंच पे मैंने मार्किंग की यहाँ पर और लाइन ड्रॉ कर दी। उसके बाद ये मैंने सात इंच पे मार्किंग की है मोरी के लिए और इस प्रकार से लाइन ड्रॉ करके हम इसको कट कर देंगे।
अब देखिए इनको इस प्रकार से खोल देंगे और जो आगे वाला पार्ट है उसमें हमें आधे इंच की गहराई देनी है और ध्यान रखना है कि या तो उल्टी साइड दोनों की फेस हो या सीधी साइड फेस हो। आधे इंच की गोलाई देते हुए यहाँ से cutting कर देंगे। अब जो पार्ट हमारा बच गया है उसको हम इस प्रकार से डबल फोल्ड कर लेंगे, अच्छे से इसको सेट कर लेंगे और उसके बाद इस कॉर्नर को पकड़ के इस प्रकार से लेकर जाएंगे दूसरे कॉर्नर की तरफ। अब देखिए हम top part को इस प्रकार से कॉर्नर पर रख के सेट कर लेंगे और ध्यान रहे आधा इंच हमें ये नीचे दामन वाला इसको आधा इंच कम रखना है क्योंकि ये क्रॉस में है तो ये फैल जाएगा थोड़ा सा। और लाइन को ड्रॉ कर लेंगे इस प्रकार से। अब हमें चौदह इंच माइनस कर देना है और फिर हमें ये फोर्टी टू इंच की चाहिए लंबाई इसकी। तो इस प्रकार से देखिए ये नीचे तो दामन बच गया है इसका। अब हमें देख लेना है इसकी लंबाई कितनी है। अब जितनी इसकी लंबाई है उसको पूरे में इस प्रकार से घुमाते हुए मार्किंग कर लेंगे पूरे में राउंड में। और जहाँ से मार्किंग की है वहाँ से कट कर लेंगे इसको। अब इसको पलट देंगे कट करके, क्योंकि इसमें ज्वाइंट आएगा। देखिए दूसरी साइड ये कॉर्नर नीचे तक नहीं गया तो जो ज्वाइंट आएगा उसमें जो कपड़ा बच गया है उसको इस प्रकार से रखेंगे इसके ऊपर और हाथ से फील करते हुए इसकी cutting कर देंगे, नीचे वाले पार्ट को फील करते हुए। तो गाइज cutting हो चुकी है, स्टिचिंग अगली वीडियो में बताएंगे। Thanks for watching, bye bye.